हेलो गाइस, आज हम बनाएंगे देसी स्टाइल में कढ़ी। उसके लिए हमें चाहिए एक कटोरी बेसन, चार से पाँच सूखी लाल मिर्च, आधा चम्मच मेथी दाना, आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच लाल मिर्च, एक चौथाई चम्मच हींग, आठ से दस करी पत्ता और टेस्ट के अनुसार नमक। अब सबसे पहले गैस में एक भारी तले का बर्तन चढ़ाएंगे और उसमें तेल गरम करें। साथ ही साथ उसमें मेथी दाना, लाल मिर्च, सूखी लाल मिर्च, आठ से दस करी पत्ता डालेंगे। इस समय चाहें तो आप गैस बंद कर सकें, जिससे तेल और हमारे मसाले जले नहीं। अब उसमें एक चौथाई चम्मच हींग ऐड करें और अच्छे से मिक्स करें। अब हम एक पैन में, इस समय चाहें तो आप गैस खोल सकते हैं। अब हम एक पैन में एक कटोरी बेसन लेंगे जो कि चार से पाँच टेबल स्पून है। अब उसमें तीन कटोरी मट्ठा ऐड करेंगे। आप चाहें तो इसमें एक कटोरी खट्टा दही भी ले सकते हैं इसकी जगह। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि बेसन में कोई भी लम्स ना रहे और हमारी कढ़ी बहुत ही टेस्टी बनेगी। इसको अच्छे से मिक्स करते हुए अब हम ये बैटर तैयार है और इसको हम अपने बर्तन में डालेंगे। और इसको अच्छे से मिक्स करें। साथ ही साथ इसमें मट्ठे के बराबर तीन कटोरी लगभग हमने पानी भी ऐड करें। कढ़ी जितनी ज़्यादा पकती है उतनी टेस्टी बनती है और कढ़ी बनने में लगभग 25 से 30 मिनट का लगता है। इसमें साथ ही साथ हम लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। इस समय अगर आपको पानी कम लगे तो आप उसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हैं और अच्छे से चलाएं। अब इसमें अपने टेस्ट के अनुसार नमक मिलाएं। इस समय बैटर हम पकौड़े के लिए तैयार किया, उसमें हमने नमक और हींग डाल के अच्छे से मिक्स करें। एक तरफ हमारी कढ़ी बन रही है, दूसरी तरफ साथ ही साथ हम इसमें पकौड़ी भी तल लेंगे। हमारा तेल गर्म हो गया है। अब उसमें छोटी-छोटी पकौड़ी डालकर अच्छे से फ्राई करें। बेसन की पकौड़ी वाली कढ़ी बहुत ही टेस्टी लगती है और चावल के साथ तो इसका टेस्ट दोगुना हो जाता है। अब हमारी पकौड़ी तैयार हो गई हैं। अब हम इसको एक प्लेट में निकालेंगे। लग बीच बीच में पकौड़ी डालकर अच्छे से कढ़ी को मिक्स कर दें। अब साथ ही साथ एक तड़का पैन में दो चम्मच देसी घी लें, उसमें एक चौथाई चम्मच हींग पाउडर डालें, आठ दस करी पत्ता और थोड़ी सी राई और कश्मीरी लाल मिर्च डाल के हमारा तड़का तैयार है। अब हम इसको कढ़ी के ऊपर डालेंगे और कढ़ी तैयार। हमारी बहुत ही टेस्टी कढ़ी तैयार हो गई है। इसे चावल के साथ सर्व करें। तो आइए आप भी kadhi chawal खाइए, टेस्टी टेस्टी। Thank you.